भारतीय आयुध कारखाना दिवस। भारतीय आयुध कारखाना दिवस प्रतिवर्ष 18 मार्च को भारत में मनाया जाता है। इस दिन को ऑर्डिनेंस फैक्ट्री डे भी कहा जाता है। भारतीय आयुध कारखाना भारत के रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आता है, जहां अपनी राजनीतिक शक्ति को बढ़ाने हेतु सैन्य सामग्रियों का निर्माण किया जाता है। भारत में सबसे पहले ऑर्डिनेंस फैक्ट्री की शुरुआत कोशीपुर, कोलकाता में 18 मार्च 1802 में की गई थी, जिसके कारण आयुध कारखाना दिवस प्रतिवर्ष इसी दिन पर मनाया जाता है। आयुध कारखाना के कई निर्माण विभाग होते हैं, जैसे फील्ड गन कारखाना, लघु सशस्त्र कारखाना, पैरासूट कारखाना, उपकरण कारखाना। चलिए आयुध कारखाना के विषय में विस्तार से जानें। आयुध कारखानों का इतिहास दिवस। आयुध निर्माण कारखाना दिवस प्रतिवर्ष 18 मार्च को मनाया जाता है। इसी दिन भारत में 1802 को प्रथम आयुध निर्माण कारखाना का शुभारंभ हुआ था। इसी दिन की खुशी में प्रतिवर्ष 18 मार्च को आयुध निर्माण कारखाना दिवस का उत्सव मनाया जाता है। यह कारखाना कोलकाता के कोसीपुर नामक जगह पर शुरू किया गया था, जो भारत का सबसे पुराना ऑर्डिनेंस फैक्ट्री है। आयुध निर्माण कारखाना को देश की रक्षा का चौथा भुजा माना जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि किसी भी युद्ध में लड़ने के लिए सबसे पहले सही परिमाण में हथियारों की आवश्यकता पड़ती है, जो मात्र ऑर्डिनेंस कारखानों की मदद से ही पूर्ण हो पाता है। आज अगर सही नज़रिए से देखा जाए तो हमारे देश के आयुध निर्माण कारखानों का भारत की रक्षा प्रणाली में बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। भारतीय आयुध कारखानों का इतिहास भारत में ब्रिटिश शासन से सीधे जुड़ा हुआ था। ईस्ट इंडिया कंपनी ने सैन्य हार्डवेयर को भारत में अपनी राजनीतिक ताकत बढ़ाने और उनके आर्थिक हितों की सुरक्षा के लिए एक महत्वपूर्ण तत्व के रूप में माना। 1775 के वर्ष में ईस्ट इंडिया कंपनी ने कलकत्ता में फोर्ट विलियम में ऑर्डिनेंस बोर्ड की नींव की प्रशंसा की। यह भारतीय सेना अध्यादेश की आधिकारिक शुरुआत का प्रतिनिधित्व करता है। आयुध निर्माण कारखानों का उद्देश्य रक्षा के उत्पादन में आत्मनिर्भरता पैदा करना और आम जनता के बीच गोला बारूद और हथियार के बारे में जागरूकता पैदा करना। आयुध कारखाना दिवस उत्सव कार्यक्रम। भारत में पहले ऑर्डिनेंस फैक्ट्री की नींव के दिन को याद करने के लिए ऑर्डिनेंस फैक्ट्री डे मनाया जाता है। इस दिन देश को सभी ऑर्डिनेंस कारखानों में महान उत्साह के साथ मनाया जाता है। प्रत्येक फैक्ट्री में एक महाप्रबंधक द्वारा ध्वज सम्मान के साथ यह उत्सव शुरू किया जाता है। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के सभी कार्यकर्ताओं, कर्मचारियों और अधिकारियों द्वारा उनके देश की सेवा के लिए प्रतिज्ञा का प्रशासन होता है। अधिकारी निगम द्वारा तय किए गए लक्ष्यों को ध्यान में रखते हुए अपने कारखानों के सुधार के लिए अपनी सेवाओं को समर्पित करने के लिए अपने संबंधित कारखानों के कर्मचारियों को भी बुलाया जाता है। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री डे देश के सभी ऑर्डिनेंस कारखानों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण दिन होता है। इसलिए देश के सभी ऑर्डिनेंस कारखानों में इस दिन को धूमधाम से मनाया जाता है। इस मुख्य दिन को मनाने के लिए सभी श्रेणियों के कर्मचारी विभिन्न कार्यक्रमों में भाग लेते हैं। इन कार्यक्रमों में खासकर प्रदर्शनियों में बंदूकें, गोले बारूद, कई प्रकार के राइफल, तोपखाने आदि के प्रदर्शन होते हैं। यह प्रदर्शनी कारखानों में काम करने वाले कर्मचारियों के साथ साथ आसपास के लोगों के लिए भी खुला होता है। कार्यक्रम के दौरान परेड भी किया जाता है। इस दिन कर्मचारियों के बीच एकता और एकता की भावना को भी बढ़ावा देता है। वे दिल से महसूस करते हैं कि वे एक बड़े परिवार के सदस्य हैं। ऑर्डिनेंस फैक्ट्रियाँ जो देश के अलग अलग दूर दराज के इलाकों में स्थित है, कल्याणकारी गतिविधियाँ भी व्यवस्थित करती हैं। वे अपने कर्मचारियों को स्कूली शिक्षा, स्वास्थ्य देखभाल और आवास प्रदान करते हैं। Ordnance factory board. Ordnance factories board ने 1775 के वर्ष में कोलकाता के आयुध भवन में मुख्यालय के साथ अपनी नींव रखी थी। यह भारत सरकार द्वारा संचालित सबसे पुराना औद्योगिक संगठन है और सरकार द्वारा संचालित दुनिया का सबसे बड़ा उत्पादन संगठन है। यह दुनिया में रक्षा उपकरणों के शीर्ष 50 निर्माताओं में से एक है। बोर्ड भूमि, समुद्र और वायु प्रणालियों के क्षेत्र में उत्पादों की विस्तृत श्रृंखला के परीक्षण, उत्पादन, अनुसंधान, विकास, रसद और विपणन में लगी हुई है। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड में 41 ऑर्डिनेंस फैक्ट्रियां, चार क्षेत्रीय सुरक्षा नियंत्रक, तीन क्षेत्रीय विपणन केंद्र और नौ प्रशिक्षण संस्थान शामिल है।
जो पूरे भारत में फैले हुए हैं। इन कारखानों को सशस्त्र बलों के पीछे बल और रक्षा के चौथे हाथ के रूप में जाना जाता है। बोर्ड रक्षा मंत्रालय द्वारा प्रतिबंधित किया जाता है कि इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज भारत के सभी तीन सशस्त्र बलों, भारतीय वायुसेना, भारतीय सेना और भारतीय नौसेना को उत्पादन प्रदान करती है। हथियारों के हिस्सों, पैराशूट, रसायन और विस्फोटक हथियारों और गोला बारूद, कपड़ों और चमड़े के सामान दुनिया भर के लगभग 30 देशों में निर्यात किए जाते हैं। जय हिंद, जय भारत।